हेलो एब्रिवन एब्रेजेट्चूश्ण इस में आप सभी का स्वावत है आज आए 11 जनुवरी 2019 और हम दिसकस करने जा रहे हैं ता हिंदू माइड मैप आए हम आप लोगो की क्या है इस वीडियो को डिसकस करने का हम इस वीडियो में लेचन का हमारे शटीं चसे केसे उसमें sih और उसको कैसे फिर एक्जाम में पूछा है इस टाइक का वीडियो मैंने एक बनाया हुआ है लिंक डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हैं कि 2018 में जो कैसे न्यूज पेपर का न्यूज जो है उसको रिलेट करके एस्टैटिक पार्ट बहुत सारे ये कोश्चन में पूछा गया था तो आप उसे रिलेट कर सकते हैं पह करने के लिए 2024 तक इसका यह रखा गया है इसमें गौबर्मेंट क्या करेगी कि नंबर अब मोनेटरिंग एस्टेक्शन को इंक्रीज करेगी टेक्नोजी सपोर्ट को इंक्रीज करने वाली है और हर एक जगा यह मतलब कि एक तरह से यह किया जाएगा कि कैसे कैसे उसको यह क सब्सक्राइब करता है और यह एक तरह सी है कि पचास परसेंट रिजर्वेशन कोटा को भी ब्रीज करता है कछनी के पेपर टूस से रिलेटेड है कि केरला जो है मतलब कि निव्रुद करण को जाएग कर गया है तो इसको आप ऐसे अजम्पल के तवर ने कैनी हमें कर सकते हैं कि हमाफ इनक्रीज कर गए लेकिन सबसे ध्यान देने वाली बात यहां पी यह हो गई कि इसमें वहां के एडीजीपी जो है उन्होंने बताया है कि यह इतना ग्राप इंक्रीज इसलिए क्या है क्योंकि पीपुल लोग कर बहुत लोग कंसर्ण है इसको रिपोर्ट करने के लिए इस वज़े से बहुत सारे रिपोर्टिंग हो रहे है नेक्स न्यूज है पेपर 3 से चैलेंज आने वाले क्योंकि स्पेंडिंग बहुत ज्यादा पढ़ने वाली है इसके संदर में गॉबर्मेंट ने यह अपना जीडिपी यह ग्रोथ 2018-2019 का स्टैक्स भी दिया था जो 7.2 परसेंट है और इसमें यह बताया था गॉबर्मेंट को मतलब कि कॉसन लेना यह structural reform पर ताकि हम लोग प्रोड़क्टिविटी को increase किया जाते है ना कि हम लोग पॉपलिस्ट पॉलिसी पर ज्यादा डिपेंड करना चाहिए एक अलग प्रॉब्लेम है जो हुआ है कि हम लोग का overdependence है जो है imported oil पे हम लोग बहुत सारे overdependence हो जाते है important oil पे जो हमारे growth के लिए heavily बहुत ही ज्यादा येव कर देता है हम लोग एकनॉमिक गूर्ट के लिए बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लेमेटिक क्रियेट कर देता है इस वज़े से government को यह suggest किया गया है कि वह पॉपलिस्ट मेजर्स पे spending पे बूस्ट करने पे ज्यादा ध्यान नहीं दे और उस इस वज़े से इसको कर करना चाहिए नेक्स न्यूज है इडिटोरियल पाइट का ही है एक सॉलूशन ये बताया गया है कि कैसे हम लोग रिजर्वेशन को एक सॉलूशन ढूंद सकते हैं उन्होंने बताया है कि रिजर्वेशन जो इंडिया के लिए अच्छा नहीं है जो ह करके यह करना चाहिए इसमें गवर्नेंट ने यह कहा है कि हम लोग किसी को भी एक्स्क्लूट नहीं कर रहे है क्योंकि आठ लग पर एनम सबका यह जो थर्षोड रखा गया है तो एक नेशनल सेर्वेशन के रिपोर्ट के अनुशार 2011 बारे में यह कहता है कि एक्सपेंडि सबकित का जो है इनकम्म लेसदेन एक लाख है तो हम लोग किसी को भी इसमें इंक्लू ब। किया जा रहा है कि इसमें का सबकरज़त रहे है कि कि नहीं करने का कि लेने में बाहत सारी प्रॉब्लेमा सकती है 2014 के UPSC के एक रिपोर्ट में आया है कि जिसमें 0.14% जो है एप्लिकेंट जो है UPSC को क्वालिभाई किया है जिसमें मस्ट जो है जेनरल कटेग्री और OBC के एस्टुडेंट है जो है 0.17% जो है सबसे लोईस्ट है 0.08% जो यह स्टैटिक्स करता है कि रिजर्वेशन कोई भी हम लोग का परपस शॉल्ब नहीं करता है इन राइटर ने एक मेजर सजेस्ट किया है कि हम लोगो इंडविज्वल यूज ऑफ रिजर्व कैटेग्री पर ध्यान देना चाहिए जैसे कि हम लोग रिजर्व कैटेग्री को एक ही बार यूज कर सकते हैं ना कि दो दो बार एक बार एक बार एजुकेशन के समय रिजर्व कैटेग्री को यूज करें आगें फिस जॉब के टाइम भी यूज करें सो एक टाइब हम लोग उसको यूज कर सकते हैं अगयान आई एसडिएस के डेटा के अलुसार यह सो किया गया है कि चिल्डरेन जो है आज से गारा साल के बीज में जो है 68% जो है फोरवाट कास्ट के चिल्डरेन क्लास एक लेवल तक पढ़ते हैं वाइल्ड और उसके बाद तो OBC के 56% SCST के 45% और STAC के 40% है तो हम लोग को इस पे ज्यादा फोकस करना चाहिए कि प्राइमरी लेवल पे ज्यादा ध्यान देना चाहिए और Equality को उहां पर रोमट करना चाहिए ताकि Foundation तभी भी बन पायेगा जब हम लोग प्राइमरी लेवल पे ध्यान देंगे ना कि अपर लेवल पे एजुकेशन ग्रेजुएट लेवल और उसके जॉब के समय सो प्राइमरी लेवल पे ही द्यांग देना होगा नेक्स न्यूज है पेपर टू से रिलेटेट है कि एस्टेट एप्रूबल नहीं चाहिए हम लोग को कोटा विल के लिए क्योंकि गवर्मेंट करने के लिए इस्टेट का एप्रूबल लेना ज़रूरी नहीं है बस इसी आइटिकल को इससे रिलेट किया गया है नेक्स न्यूज है वो पेपर 3 से रिलेटेट है कि गवर्मेंट ने जो एक कैप इंक्रीज कर दिया जो दो लाख था उसको चालिस लाग कर दिया है और एन